आज जब हम यहाँ खड़े हैं तो हमें ये अच्छी तरह से समझना चाहिए कि जिस विचारधारा ने इस प्रदेश और इस देश को आज़ाद किया, आज उस विचारधारा की रक्षा करने के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत है। जब हम महिलाओं की शक्ति की बात करती हैं, जब महिलाओं की स्वतंत्रता की बात करते हैं, जब हम चाहते हैं कि एक ऐसा वातावरण बने प्रदेश में और देश में जिसके जरिए महिलाओं की अभिव्यक्ति बंधन मुक्त हो, आजाद हो, तो हम कभी भी भाजपा की विचारधारा की बात नहीं कर सकते, क्योंकि भाजपा की विचारधारा मूल तौर पर महिला विरोधी विचारधारा है। भाजपा की विचारधारा कभी नहीं चाहेगी कि एक महिला सक्षम हो। जब आपके सामने उनके नेता बात करने आते हैं, जब आप महिलाओं के लिए उनकी स्कीम देखते हैं, तो क्या दिखता है आप सोचिए। आपको एक गैस सिलेंडर मुफ्त मिल गया, आपको थोड़े से रुपए दे दिए, और वो सोचते हैं कि महिलाओं के प्रति उनकी जिम्मेदारी खत्म हो गई। वो ये नहीं समझते कि सबसे बड़ी जिम्मेदारी क्या है कि महिला को सक्षम बनाया जाए, उन्हें इंडिपेंडेंट बनाया जाए, उन्हें इन चीज़ों पर निर्भर नहीं, आत्मनिर्भर बनाया जाए। आज की महिला, खास तौर से जो नौजवान मेरी बहनें हैं, वो सहना नहीं चाहती हैं। वो चुपचाप से अत्याचार को सहेंगी नहीं, वह अपनी लड़ाई खुद लड़ना चाहती हैं। वे अच्छी तरह से समझती हैं कि कोई उनकी लड़ाई लड़ने के लिए नहीं आएगा। वे समझती हैं कि वो समय अब आ चुका है जब हम सबको खड़ा होकर अपनी लड़ाई खुद लड़नी पड़ेगी। इसीलिए हमने ये नारा निकाला है, लड़की हूँ लड़ सकती हूँ। इसका क्या मतलब है कि आप में शक्ति है, जीवन भर आपने संघर्ष किया है। अगर आप गृहिणी हैं तो आप रोज संघर्ष करती हैं, अपने बच्चों को बड़ा करने के लिए, उनकी परवरिश के लिए आप संघर्ष करती हैं। अगर आज देश में इतनी महंगाई है तो उस महंगाई का बोझ कौन उठाता है? आप उठाती हैं। अगर आपको गैस सिलेंडर के लिए हजार रुपए देने पड़ते हैं, अगर आपको तेल नहीं मिल रही है, अगर सरसों का तेल की का भाव दो सौ रुपये है, तो कौन बोझ उठाता है? आप उठाती हैं। महिला अगर बाहर जाकर काम भी करे तब भी घर का परवरिश उसकी जिम्मेदारी होती है, तब भी घर पर आकर वो सबसे पहले यह देखती है कि परिवार के सदस्य कैसे हैं, सबने खाना खाया है, सब शांत हैं, सब सुखी हैं कि नहीं। तो ये बोझ जो समाज का बोझ है वह आप उठाती हैं।
इसीलिए समाज को अगर बदलना है, अगर आगे बढ़ाना है, तो इसकी एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी आप पर है। आज आप देखिए गोवा में क्या स्थिति है।